नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Education Line में। दोस्तों, हम कक्षा दसवीं के लिए मैथ के जो पेपर बोर्ड की ओर से जारी हुए थे वो देख रहे थे। लास्ट वीडियो में दोस्तों हमने देखा कि जो क्वेश्चन बैंक जारी किया गया है अभी बोर्ड के माध्यम से, और साथ ही साथ उसका जो पहला पेपर था वो मैंने आपको दिखा दिया था। इस वीडियो में दोस्तों हम पेपर नंबर जो सेकंड है वो देखने वाले हैं, ठीक है। तो दोस्तों पाँच या सात पेपर है वो अपलोड किए गए हैं। इन सभी पेपर के जितने भी पर्सन है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब बता दूंगा, ठीक है, सब डिस्क्राइब कर दूंगा। इनको अगर आप पढ़ लेते हैं तो आप मैथ में जो भी कमज़ोर छात्र लगते हैं या मैथ में जो सोचते हैं कि क्या पढ़ना क्या नहीं पढ़ना, उनको क्लियरफाई हो जाएगा। ये चीज़ें आपको पढ़ लेनी है भाई लोगों, ठीक है, और आपको आराम से एग्ज़ाम में वो क्रिएट कर लेना है। तो जो बोर्ड परीक्षा 2024 अभी इस बार लगने वाली है आपकी मार्च में, ठीक है, तो उसके रिगार्डिंग पेपर नंबर सेकेंड है वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आने वाले समय में आपको बहुत अच्छे कंटेंट है वो आपको दिए जाएंगे। साथ ही साथ आपके जो आ, आ, जो भी आपकी चैप्टर है, जो भी आपकी यूनिट्स है, जो सिलेबस में है, सबके आपको क्वेश्चन टेस्ट सीरीज है वो भी दी जाएंगी। पीडीएफ फाइल वो सभी आपको ऐप में मिल जाएगी, ठीक है। तो ऐप हमारा थोड़े दिनों में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं ये इसकी योजनाएँ हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे <clears throat> खंड ए आपको दिया गया है। अब मोस्टली दोस्तों मैं जो आपको पेपर आपको डिस्क्राइब कर रहा हूँ उनका मतलब ये है कि आप एक एक क्वेश्चन को आप अच्छे से देख लेना, ठीक है, ताकि आपको जो तैयारी करनी है, जो पढ़ना है मैटर, वो आपको क्लियर हो जाएगा। आप उनको अपने बुक में या फिर आपके पास पासबुक है, जो भी चीज़ें हैं उनमें इनको टिक मार्क कर लेना भाई। यही चीज़ें आपको पढ़नी है। शत प्रतिशत दोस्तों मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप अगर ये चीज़ें कर लेते हैं तो आप आराम से पास हो जाएंगे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं पेपर के बारे में। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे 18 का वर्ग है, तो यहाँ पे वर्ग से रिलेटेड है वो क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। तो 18 का वर्ग है, आप टेंथ में पढ़ते हैं, बहुत ईजीली आप जानते हैं वर्ग करना। 18 को 18 से मल्टीप्लाई कर दो, बात खत्म। आठ अट्ठे चौंसठ में चार लास्ट में आ रहा है, चार सभी में आ रहा है, ठीक है। अब पंद्रह का जब 225 होता है, देखिए पंद्रह का कितना होता है 225, तो 18 का इससे ज़्यादा ही होगा, ठीक है। तो 224 वाला तो ऑप्शन हम यहाँ पे हटा देंगे। दो सौ चौंसठ भी नहीं होगा क्योंकि 18 को तीन से गुणा करूँगा मैं तो अठारह या चौवन तो मेरा वैसे हो रहा है, 225 तो ऐसे था और चौवन ऐसे आ रहा है, ठीक है। पाँच से चार नौ, मतलब ये तो ऊपर जा रहा है संख्या, तो बाकी आप देख लेना। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट पर्सन आपका रहेगा वो रहेगा बहुपद को लेके, ठीक है। यहाँ पे एक समीकरण आपको दिया जाएगा, ठीक है, और बहुपद का मान आपको फाइंड आउट करना है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आपको x इक्वल टू टू दिया गया है, तो टू का मतलब हो गया चार और प्लस तीन, वो कितना हो गया मेरे सात। तो एफ एक्स जो आपको दिया गया है इसका मान सात आ गया, ठीक है। तो सीधे सीधा सात आपको टिक करना है। यहाँ पे देखिए बहुपद एक्स स्क्वायर एक्स और छः के शून्य क्या होंगे, ये मैंने ऑलरेडी आपको वीडियो में बताया था यहाँ पे, ठीक है, पिछले वाले में कैसे इसको हल करते हैं, थोड़ा सा अपन देख लेते हैं। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस, ठीक है, माइनस आपको दिया गया है ना यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे देखिए क्या करना है, तीन एक्स माइनस दो एक्स और माइनस छः। अब आप कहेंगे कि ये कैसे लिखा, अब आपने बहुपद बनाना सीख लिया होगा। देखिए जो ये दोनों संख्याएं होती है फर्स्ट और लास्ट, ये तो क्या है मल्टीप्लाई में कितनी हो रही है, अगर मैं छः को यहाँ पे एक मान के चलता हूँ तो छः को एक से गुणा किया तो छः आया। तो यहाँ पे जो संख्याएं हैं वो भी मेरे को इस हिसाब से रखनी होगी कि दोनों का मल्टीप्लाई छः आना चाहिए और जोड़ने घटाने पे जो जो ऑलरेडी यहाँ पे प्रेजेंट में है वही आना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे माइनस तीन एक्स है, ये प्लस का रहेगा भाई, ठीक है, माइनस का तीन एक्स है और तीन दूनी छः करूँगा तो छः आ गए बिल्कुल। माइनस के तीन एक्स में से दो एक्स गए तो एक एक्स बच गया मेरा, ठीक है। अगर इसको मैं माइनस का ही रखता तो माइनस माइनस जुड़ जाते ये, ठीक है, इसलिए इसको मैंने क्या किया है प्लस का किया है, समझ गए आप। अब यहाँ पे देखिए एक्स मेरा कॉमन आ गया, एक्स माइनस तीन आ गया एक तो, प्लस में मैंने दो यहाँ पे रख लिया, एक्स माइनस दो तिया छः, ठीक है। तो देखिए ये माइनस कभी भी देखना दोनों समीकरण जो होते हैं ये फर्स्ट और सेकंड वाला, ये दोनों हमेशा सेम रहेंगे जब भी आप इस प्रकार का कोई क्वेश्चन करेंगे बहुपद वाला। तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या आ गई तीन, और एक यहाँ पे प्लस का था तो और x की वैल्यू आ गई एक माइनस की दो, तो दो वैल्यू आपके पास आ गई, x की वैल्यू तीन आ गई और एक आ गई x की वैल्यू माइनस दो, ठीक है। अब ये यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है, ठीक है, समझ गए। चलिए आगे बात करूँगा मैं यहाँ पे कोस थीटा साइन थीटा वाले क्वेश्चन आपको पढ़ लेने हैं। दोस्तों मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूँगा वीडियो को लिंक अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अब आप सोचेंगे कि मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, ठीक है, मेरा कहने का मतलब ये है कि आपके साथ साथ जो आपके फ्रेंड सर्किल में जो भी है वो भी पढ़े, वो भी जाने कि 10th board जो अपन इस बार देने वाले हैं तो मैथ में हमें किस तरह से पढ़ना है, किन किन टॉपिक को पढ़ना है, ठीक है। बाकी आप पे डिपेंड आप करते हैं नहीं करते हैं, मेरा रिक्वेस्ट आपसे कि करना चाहिए, बाकी आप देख लेना। यहाँ पे देखिए कोस थीटा की वैल्यू दी गई है कोस पाई बाई सिक्स। अब पाई का मान है वो आपको यहाँ पे रख देना है। पाई का मान आपको पता है तो बाईस बटा सात भी होता है, बाकी आपका डिजिट में जो होता है वो दोनों ही आपको याद करने हैं, वैल्यू रखनी है, ख़त्म बात, ठीक है। नेक्स्ट देखिए ऊर्ध्वाधर वाला जो मैंने बताया था कल की वीडियो में, जो आपके उन्नयन कोण है अवनमन कोण है उससे रिलेटेड क्वेश्चन वो आपसे पूछा जाएगा। और वो यहाँ पे देखिए एक ऊर्ध्वाधर लंबे सॉरी खंबे की ऊंचाई की परछाई, सेम लगभग क्वेश्चन इसी प्रकार का था लास्ट वीडियो में भी। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एक ऊर्ध्वाधर, तो ये तो दोस्तों आधार होता है, ये ऊर्ध्वाधर होता है, इसकी परछाई इस प्रकार से आएगी खंबे की, ठीक है। तो यहाँ पे सूर्य का उन्नयन कोण है वो हमें ज्ञात करना है। अब कोण हमें ज्ञात करना है कि कितना होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर मैं इस चीज़ को लेके देखूँ यहाँ पे मैं, ठीक है, इस प्रकार से, तो ये जो मेरा कोण है वो लगभग पैंतालीस डिग्री का ही बनता है, ठीक है। इसके बाद देखिए बिंदु तीन और चार वाई एक्स से दूरी पे होंगे। तो देखिए ये मैंने अच्छे से बता दिया, ये एक्स एक्स है, ये वाई एक्स है, ये एक्स एक्स सॉरी ये वाई एक्स है और सॉरी ये एक्स एक्स है, एक्स एक्स वाई और वाई, ये आपका पॉजिटिव है दोनों, ये आपके नेगेटिव है। अब यहाँ पे जो आपको डिजिट दी गई है आप देख पा रहे होंगे तीन और चार, एक जो डिजिट है वो हमारी एक्स है जो कि तीन है, एक हमारी वाई है जो कि चार है। अब सीधी सी बात है दोनों पॉजिटिव में, ये एक्स वाला और ये वाई वाला, एक दो तीन, एक दो तीन चार, यहाँ पे इस प्रकार से ये आ गया। इसकी वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, यानी कि ये तीन है, ये चार है, तीन है चार का होता तो ये वाला पाँच निकल के आता है, ठीक है, <clears throat> पाँच निकल के आता है, लेकिन यहाँ पे तो पाँच ऑप्शन में नहीं है। चलिए भाई फिर दोबारा देखेंगे, यानी कि यहाँ पे तीन है चार है। अब आपको फॉर्मूला लगाना, आपको जो आपका कर्ण ज्ञात करना है उसको वाला, ठीक है, कर्ण वाला, आधार स्क्वायर लंब स्क्वायर वाला, ठीक है, और कर्ण माइनस में, ठीक है। तो अब आप देख लेना। इसके बाद देखिए आकृति आपको दी गई है, ये इसका आपको देखिए इस प्रकार के त्रिभुज दिया जाएगा, जिसमें कि आपको देखिए डिजिट दी गई है, ए डी का मान दिया गया है, बी डी का, ए ई का, और एक का मान है आपको पूछ लिया जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप करेंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे दीर्घ चाप का डिग्री माप क्या होगा, गोले का व्यास छः सेंटीमीटर है, गोले का आयतन क्या होगा, मतलब आपके जो समांतर चतुर्भुज हो गए, आयतन वाले हो गए, शंकु वाले हो गए, ठीक है, गोले का पृष्ठीय तनाव हो गया, या जो त्रिज्या है उसके आधार पर क्वेश्चन ज्ञात करने का हो गए। ये सारे फॉर्मूले दोस्तों मैंने ऑलरेडी आपको व्हाट्सअप और Teligram group पे शेयर कर रखे हैं। मैं एक बार दोबारा से उसको रिवाइज़ कर दूंगा ताकि आपके सामने आ जाएंगे, जो नए कैंडिडेट जुड़े हैं तो उनको भी दिख जाएंगे, ठीक है। तो आप सीधे सीधे आपको फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो छः सेंटीमीटर गोले का आयतन पूछा गया है। अब गोले का आयतन क्या होता है वो फॉर्मूला लगाओ, ख़त्म बात। चार छात्रों की सांख्यिकी के प्राप्त अंक आपको दिए गए हैं, मतलब समांतर वाद्य है वो आपसे पूछा जाएगा। लास्ट वीडियो में भी हमने देखा था। अब यहाँ पे देखिए सूत्र निखिलम का प्रयोग करते हुए 107 का वर्ग आपको निकालना है। निखिलम विधि दोस्तों कक्षा पाँच से स्टार्ट हो जाती है, बस आपको इसका निखिलम विधि प्रयोग करना है। अब यहाँ पे देखिए पंद्रह का घन फल ज्ञात कीजिए, सूत्र निखिलम द्वारा आपको लगाना है। इसके बाद देखिए यहाँ पे समांतर श्रेणी वाले, गुणोत्तर श्रेणी वाले लास्ट वीडियो में हमने बार डिस्कस किया था, बार बार डिस्कस करूँगा क्योंकि पेपर में जो क्वेश्चन है वो इसी टॉपिक पे है, तो ये टॉपिक ही आपको पढ़ना है, ठीक है। अब दोस्तों मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूँगा दोस्तों इन चीज़ों को आप अच्छे से पढ़ लेना। एज ए मैं आपको एक छोटे भाई की तरह समझा रहा हूँ, ये सारा जो बोर्ड की ओर से जारी किए जाते हैं ये पूरा पैटर्न यहाँ पे आपको दे दिया गया है। इस पैटर्न पे ही आपको तैयारी करनी है, आराम से आपका मैथ निकल जाएगा। बाकी और भी पेपर हम करेंगे, लेकिन पहले हम मैथ का मैं एक बार आपको सारी बता देता हूँ, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे प्रायिकता वाला हो गया। प्रायिकता वाला क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ लेना। प्रायिकता वाला क्या होता है, सी टू वन इस प्रकार से होता है, ठीक है। अब ये सी टू वन मैंने एक फॉर एग्जांपल के लिए लिखा है, या फिर टू सी वन, ठीक है। सी क्या होती है मेरी प्रायिकता को लेते हैं, कितनी पूछी जा रही है और कहाँ तक जा रही है उस पर डिपेंड है, ठीक है। ये फॉर्मूला आपने देख लेना, आपको मिल जाएगा। अब पासे को फेंकने की प्रायिकता है वो पूछी जाएगी, पासा हमेशा छः होता है, तो विषम आने की, तो विषम देखिए आपका तीन हो सकता है और पाँच हो सकता है, दो ही होंगे, तो दो होंगे तो देखिए दो बटा छः हो जाएगा, क्योंकि छः पासे हैं तो छः बार फेंकूंगा और दो ही ऐसे कंडीशन बनेगी, तो दो एकम दो, दो तीन ऐसे एक बटा तीन आ गया मेरा, ठीक है। वाहनों के लिए आवश्यक पीवीसी का नाम बताना है, रोक दृष्टि दूरी का आपको समीकरण बताना है, बिंदुओं के बीच की दूरी आपको बताना है। देखिए तीन, पाँच, छः और आठ, इनके बीच की दूरी बताना है। इनके बीच की दूरी के लिए आप वही आप बनाना, तीन एक दो तीन दिया गया है और ये ये एक्स है, ये वाई है, ये एक्स है, ये वाई है, ठीक है। तो, तो एक्स एक्स वाला फिर लिख लेना है दोबारा, ठीक है। तो इनके बीच की दूरी वही आपको फाइंड आउट करनी है। किसी त्रिभुज के शीर्ष से सम दूरस्थ बिंदु क्या कहलाएगा? मान लीजिए कि ये आपका कोई त्रिभुज है, ठीक है। अब यहाँ पे पूछा जाए कि शीर्ष, ये आपका शीर्ष है, इससे समदूरस्थ, इसी दूरी है कोई समदूरस्थ, तो यहाँ पे कोई बिंदु है तो वो क्या कहलाएगा? एक पासे को फेंकने पर चार से छोटा अंक आने की प्रायिकता, चार से छोटा एक दो तीन, तीन ऐसी संख्या है तो तीन बटा छः मतलब एक बटा दो मेरा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ें आपको देख लेनी है, द्विघात वगैरह, ये साइन थीटा कोस थीटा वाले अवनमन कोण वगैरह, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे एक वृत्त की त्रिज्या आपको तेरह सेंटीमीटर दी गई है, तो त्रिज्या और जीवा से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, ये मेरा वृत्त हो गया, इसकी ये त्रिज्या हो गई भाई, त्रिज्या तेरह सेंटीमीटर है। जीवा क्या होती है, वृत्त की जो व्यास कहलाता है उसको अपन जीवा बोलते हैं, ये मेरी दस सेंटीमीटर है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, आ, जीवा की वृत्त से केंद्र की दूरी निकालनी है। ये जीवा है, ये वृत्त का केंद्र है, तो इसकी दूरी है वो निकालनी है, ठीक है। तो आप आराम से निकाल पाएंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये सारी चीज़ें देख लेनी है आपको, ठीक है। तो पूरा पेपर मैं आपको दिखाऊंगा, जो जो चीज़ें आपको बोर्ड में पूछी जाएगी सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, बस आपको साथ में बने रहना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना भाई, और वीडियो को लाइक तो कर ही देना यार, इतना तो कर ही सकते हैं आप, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है, देखो करो ना करें। सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, मतलब ये वृत्त आपका, ठीक है, ये मेरी क्या है, जीवा है, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि एक वृत्त के केंद्र से, ये मेरा केंद्र है, और जीवा पर डाला गया लंब, यानी कि इस जीवा पे मैंने ये लंब डाला, ठीक है, मान लीजिए कि, तो ये कह रहा है कि ये इसको दो बराबर भागों में बांटता है, इसको आपको सिद्ध करना है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे ये दे दिया गया है, यहाँ पे देखिए। इसके बाद देखिए यहाँ पे एक ये वाला क्वेश्चन हो गया, इसमें दी गई आकृति ए बी वृत्त का व्यास है, ये व्यास हो गया आपका, ए सी दिया गया है आपको, ए और सी छः सेंटीमीटर है, बी और सी आपका आठ सेंटीमीटर है, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल आपको निकालना है, मतलब जो बच गया ना ये वाला उसका, तो मतलब त्रिभुज का निकाल लो, फिर आपको गोले को निकाल लो और त्रिभुज का माइनस कर दो, सीधी सी बात है। इसके बाद देखिए यहाँ पे अथवा में आपको ये दिया गया है, इसका आपको मान ज्ञात करना होगा जो ऊपर दिया गया था। फिर यहाँ पे कुछ थ्योरम होगी जो आपको सिद्ध करना होगी। इसके बाद देखिए यहाँ पे रेखीय युग्म, रेखीय युग्म वाले प्रश्न आपको पढ़ लेना, ऐसे कैसे आपको मिल जाएंगे। आपको मैं पिछले ईयर का पेपर मैंने आपको फर्स्ट टाइम बता दिया, फिर एक बार दोबारा हम रिवाइज कर लेंगे फिर भी, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ें आपको मिल जाती है, ये आपके अवनमन कोण से रिलेटेड हो गया, बारंबारता बंटन हो गया, समांतर वाद्य वाला हो गया, साइन थीटा कोस थीटा वाले हो गए, बिल्कुल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है ये, ठीक है।
ये आपको कर लेने हैं भाई। इसके बाद देखिए ये गुणोत्तर वाला हो गया, वही साइन थीटा कोस थीटा वाला हो गया। साइन थीटा कोस थीटा वाले जो आपके कोसेक थीटा सेक थीटा ये है ना, ये आपको थोड़ा सा याद करना होगा। यहाँ पे देखिए मैं थोड़ा सा आपको डिस्क्राइब कर देता हूँ। वन माइनस साइन पैंतालीस प्लस साइन तीस का मान आपको दिया गया है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, वन माइनस, ठीक है। अब साइन पैंतालीस है, साइन पैंतालीस को मैं क्या करूँ भाई, कन्वर्ट कैसे करूँ, ठीक है। तो आपको कन्वर्ट करना होगा किसी चीज़ में, या तो या तो इसको कर लो या फिर इसको कर लो, दोनों को एक को कर लो। तो देखिए कैसे करेंगे, वन माइनस साइन पैंतालीस प्लस साइन तीस है, ये इसमें ब्रैकेट है, तो वन प्लस, अब ये कोस दिया गया तो वन अपॉन कर लेना, आपको इसको चेंज कर लेना इसको, बाकी ये भी अपॉन में कर लेना। जैसे आप करोगे तो ये आपस में कट जाएंगे, यानी कि आपको पता है कि one minus one minus sine square theta plus cos square theta क्या होता है, एक होता है, और यही निकल के आएगा, देखना है, ठीक है। तो ये आपका एक होता है, एक बराबर सात बटा चार आपको मिलता है, इसको एक्स मान लीजिए, बाकी इसकी वैल्यू आपको यहाँ से इनपुट हो जाएगी, ठीक। अब यहाँ पे देखिए निम्न बंटन आपको दिया गया है, ये आपको देख लेना है। यहाँ पे लिखा गया भाई समाप्त, इसका मतलब दो नंबर का जो पेपर था वो हो गया है। इसके बाद देखिए तीन नंबर का है जो कि हम अगले वीडियो में करेंगे, ठीक है। तो एक एक जितने भी क्वेश्चन हैं, जितने भी सारे हैं, वो आपको थोड़ा थोड़ा डिफिकल्ट मतलब अलग अलग मिलेंगे कुछ, और बाकी तो सिमिलर ही मिलेंगे आपको मोस्टली, लेकिन कुछ अलग मिल रहे हैं तो वो भी हमें देख लेना है, हमें तो कुछ भी नहीं छोड़ना है, ताकि जितने भी संभावित पर्सन हैं वो सब आपको पता लगे और आप बोर्ड में अच्छे मार्क्स लाए, ठीक है। ये हो गया मैथ का सेकंड नंबर का। चलिए इसके बाद हम मिलेंगे अगले पेपर के लिए और किसी दूसरा सब्जेक्ट के लेंगे, मैथ वगैरह, हिंदी का। हिंदी का अपन पूरा क्वेश्चन बैंक है वो मैं आपको एक वीडियो में बता दूंगा, लेकिन वो थोड़ा हम टाइम लगेगा, इसलिए पूरा आधा एक घंटे का बनेगा वीडियो, उसमें आपको पूरे क्वेश्चन मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।